क्या मूर्ति पूजन करना मूर्खता है? क्या हम लोग जो मंदिर जाकर घंटी बजाते हैं वो गलत है? क्या हम अंधविश्वासी लोग हैं? वेल, अगर कुछ मूवीज की मानी जाए तो yes, this act of idol worshiping is a total sham. जैसे कि पीके, जहां पर मूर्ति पूजन का मजाक भी उड़ाया गया था। बट इससे पहले कि हम किसी भी कंक्लूजन पे पहुंचे, let us listen a very interesting story of Swami Vivekananda. ये कहानी है 1891 की, जब स्वामी जी पूरे भारत में घूम रहे थे। घूमते घूमते वो राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट पहुंचे। पूरे अलवर में खबर फैल गई कि कोई बहुत बड़े संत महात्मा हैं जो धर्म और शास्त्र की बातें करने वाले हैं। खबर राजा तक भी पहुंची। उस वक्त वहां के राजा हुआ करते थे महाराज मंगल सिंह बहादुर, जो कहने को तो भारतीय जरूर थे, लेकिन थे पश्चिमी सभ्यता और सोच के गुलाम। उनका ज्यादा समय शिकार करने और अंग्रेजों के साथ उठने बैठने में ही जाता था। खैर, जब खबर राजा तक पहुंची कि कोई बहुत बड़े महर्षि आ रहे हैं, तो उन्होंने स्वामी जी को आमंत्रण भेजा। स्वामी जी आए, बट जैसे ही राजा ने पहली बार स्वामी जी को देखा तो he was completely shocked. He was expecting कि होंगे कोई बहुत बड़े संत महात्मा जो आए होंगे बरसों बाद तपस्या करके, लेकिन ये तो लड़का है, साधारण सा 29 साल का दिखने वाला लड़का जो धर्म और शास्त्र की बातें कर रहा था। जब चर्चा शुरू हुई तो राजा ने स्पष्ट रूप से कह दिया कि वो भगवान को तो मानते हैं, लेकिन मूर्ति पूजन में भरोसा नहीं रखते। वो एक मिट्टी को भगवान नहीं मान सकते, वो एक मिट्टी को फूल माला नहीं चढ़ा सकते। पहले तो स्वामी जी चुप थे, सब कुछ सुन रहे थे। फिर उन्होंने थोड़ी बहुत कोशिश भी की कि राजा को समझाया जा सके, लेकिन ना, राजा ने कसम खा रखी थी कि ना माना है ना मानेंगे। फिर स्वामी जी उठे, उन्होंने इधर उधर देखा, उनकी नजर एक तस्वीर पर जाकर रुक गई। वो तस्वीर राजा की थी। उन्होंने कहा कि इस तस्वीर को उतारा जाए। मंत्री गया, तस्वीर उतारा। उन्होंने कहा कि अब इस तस्वीर पर थूकिए। Yes, you heard it right, उन्होंने कहा कि इस तस्वीर पर थूकिए। अब मंत्री बेचारा शॉक्ड, उसे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। वो राजा को देख रहा है, राजा मंत्री को देख रहा है, उसके पास कोई जवाब ही नहीं। स्वामी जी ने कहा क्या हुआ, आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे? तो मंत्री ने कहा कि महाराज, ये मेरे राजा की तस्वीर है और मैं ऐसा पाप अपने सपने में भी नहीं कर सकता। तो स्वामी जी ने कहा तो क्या हुआ, अगर ये राजा की तस्वीर है तो हुआ क्या? राजा तो नहीं है ना, राजा तो स्वयं आपके सामने खड़े हैं, वो तो सिर्फ एक कागज का टुकड़ा है, तो फिर दिक्कत क्या है? मंत्री चुप, उसके पास कोई जवाब ही नहीं है।
फिर स्वामी जी ने राजा की तरफ देखा और कहा कि न तो इस तस्वीर में आप हैं और न ही उस मूर्ति में भगवान, लेकिन जैसे आपके लोग इस तस्वीर में आपको देखते हैं, इस तस्वीर का उतना ही सम्मान करते हैं जितना आपका करते हैं, वैसे ही एक भक्त के लिए उसकी मूर्ति ही उसका भगवान है। जब हम और आप मूर्ति पूजन करते हैं तो पूजा मूर्ति की नहीं बल्कि उस परम पिता परमेश्वर की होती है। मूर्ति तो सिर्फ एक माध्यम है अपने विचलित मन को भगवान की तरफ मोड़ने का। तो पॉइंट क्या है सर? आखिर आप कहना क्या चाहते हो? क्या आप ये कहना चाहते हो कि मूर्ति खरीदो और शुरू हो जाओ? नहीं sir, absolutely no. It all depends on कि आपको दिखता क्या है। क्या आपको मूर्ति में मिट्टी दिखती है या उसी मिट्टी में भगवान? जो भगवान दिख जाए तब तो पूजा करो, और अगर ना दिखे फिर तो सब व्यर्थ है। लेकिन अगर आपको मूर्ति में भगवान नहीं दिखते, अगर आपको मूर्ति में मिट्टी ही दिखती है, तो इसका मतलब यह नहीं कि आप दूसरों का मजाक उड़ाओ, आप उन्हें पाखंड बोलो, झूठ बोलो और अंधविश्वास का टैग लगा करके उनका मजाक उड़ाओ। क्योंकि जो मूर्ति आपके लिए सिर्फ एक मिट्टी है, वही मूर्ति किसी के लिए आस्था का प्रतीक भी है।